अज मैं आपको आपके प्रिंटर को किस तरीके से अपने लाप्टाप को connect करते हैं डोस्तों प्रिंटर ढot को आपका कोई भी प्रिंटर हो और ने लाप्टाप को यह इन लाप्टाप में जि08्प ने अपने लाप्टापよね रदेुमक्सक्न um चल जाएक किस तरीक से अपने अपने प्रिंटर को सबसे पहले आपको क्या काम करना है जैसे कि आपका फ्रिंटर है इसका पाउर सप्लाइ यहाँ आप देख सकते हैं यह पाउर अन आपका बटन है इसे दबाना है दोस्तों इसे दबाने के बाद यह देखिए on लगा दोस्तो आपका प्रिंटर आपको कर नीचव द्रूस्तों इसके बाद ने सेटेंड चीज आपको जो करनी है दोस्तों यह पर हैं यहां पर देख सकते हैं पर CD डाल कर उसका एक software आता है दोस्तों वो software को जो है install कर लीजे install कर देने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं software जो है यहाँ पर आ रहा है दोस्तों यह install हो चुका है दोस्तों यह देखिए इसको clear होने दीजिए पर दोस्तों इसके बाद में क्या करना है दोस्तों आपको software इंस्टाल करना पड़ेगा दूसरी आपके जो है printer से जो एक केबल आती है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एक connector केबल है दोस्तों यहाँ पर दिखिए एक connector तो यह से लैप्टॉप के अंदर कनेट करना है दोस्तों अगर केंप्टॉट रहा है तो यह सफ्टेर इंस्टाल कर लीजिए और से कनेट कर लिजिए इसके बाद ने बात खतम दोस्तों आपका जो है ताइंग करके आवाज भया हो गया आपने अब भी जो है आवाज आ गया दोस्तो चलिए फिर से दिखाता हूं यह देखे निकालने पर जाएगा यह देखे आवाज सुन सकते हैं इस तरीके से आवाज आगा यह निकि यह जो है आपका प्रिंटर जो है अपने लाप्टॉप से कनेक्ट हो गया दोस्तों अभी आप कुछ भी प्रिंट देंगे तो उसके अंदर जो है एच पी इंक टैंक 310 सिरीस करके सेलेक्ट कीजिए दोस्तों कंट्रोल पी मारने के बाद मेरे चैनल में वीडियो है दोस्तों हाव टू प्रिंट कैसे करते हैं अपने केम्पूटर से बोलके नहीं तो उपर आए बटन में भी आ रहा होगा उसे देखकर भी आप बिल्कुल पता लगा सकते हैं अब बसंद आए तो लाइक कीजिए इसका लावी कुछ भी सावलें नीचे कमेंट करते हैं आज की वीडियो में इतना ही धन्यावाद